हेलो दोस्तों नमस्कार मैं हूँ सुरिन कुमार दोस्तों कैसे है आप उमीद रखता हूँ कि आप बहुत अच्छे ही होंगे और अपने अपनी जिन्दगी में मस्त एवां स्वस्त होंगे तो दोस्तों आज इस वीडियो हम लेके आए हैं मीट अर्थात मतन त्यार करने का फुल वीडियो दोस्तों मानसाहरी लोगों के लिए मीट मचली काफी पसंदिदा भोजन रहा है मगर दोस्तों भोजन अगर मजे नहों तो एक तो कैसे बरवाद होते हैं दुसरा भोजन खा के मन में संतुष्टी पाने का बज़र मीट मचली का खाने का इच्छा घड़ जाता है या बदल जाता है दुबारा मीट मचली खाने को जी नहीं करता है मीड मचली का अच्छे से पकना और स्वादिश्ट बनाना जरूर एकता है तो दोस्तों इस वीडियो में हम आपको मटन अर्थात मीड को केश्ट कैसे बनाते हैं बिल्कुल सरल तरीका में आपको दिखाने जा रहा हैं तो दोस्तों हमारे साथ मिधियू का उंत्यत्य बनें थी इससे लाइक करें दूस्तों को सेर रें और अब तक हमारे चानल को नहीं किए तो हमारे चैनल को ज़रूर सबस्क्राइब और साथ ही इस वीडियो को Facebook पैस से देख रहे हैं तो हमारे पेच को thalo करना नव देखते हैं आगे का वीडियो तो दोस्तों सबसे पहले सुथ ताजा मास परिवार के हिसाब से कठात परिवार का खने का हिसाब से रख ले और इसके बाद जो है कढ़ाई को चुल्हे पर पुरा हिट होने दे और फिर इस पर तेल डाल करके गरम करते हैं जैसे का आप देख सकते हैं हलके आज पर तेल को डाला गया है और इसके बाद जब थोड़ा गरम हो जाए तो इस पर खटा हुआ प्याज को डाल दे और फिर इसे चलाते रहे ताकि ये एक जगब बैठे ना और उस पर तेज पते को भी डाल दे जैसे की देख सकते हैं तेल पर फिलाल पते को डाला गया है और इसके बाद जब थोड़ा गरम हो जाए तो इस पर खटा हुआ प्याज को डाल दे और फिर इसे चलाते रहे ताकि ये एक जगब बैठे ना जैसे की देख सकते हैं तो जैसे की आप देख सकते हैं प्याज को गलने के लिए मून को भी डाला गया है ताकि प्याज गल जाए और दोस्तों जनकारी के लिए बता दूं कि बनाने वाले जो है कोई पेसेवर मटन चिकन बनाने का कारिगर नहीं है जो भर में इस तरह से जो है भोज भतेर पर बन काफी तज्यूरबे का मटन चिकन बनाने वाला ग्रूप है और दोस्तों इसी का साथ हल्दी पौडर को भी डाल दे और जैसे के आप देख सकते हैं हल्दी पौडर तो भी डाला गया है और इसे भून रहा है वैसे दोस्तों लिल्गों का गेंग में काफी तज्यूरबे का मटन चिकन बनाने वाला ग्रूप है जो एक खड़े खसी का काट करके भी मटन बनाते हैं और फिर उससे तयार करके 100 लोगों तक अराम से खुआ सकते हैं तो जैसे कि इन गेंगों में देख सकते हैं काफी खाने का सोगन रखते हैं लोग खास करके बकरे कान को खाने में काफी एक्स्प्रियंस रहा है इसे खाने के लिए किसी तरह का मीट मसाला का जोर्रत नहीं पड़ता वस इस तरह के पकाया और मज़े से खाया जिए तो यहां देख सकते हैं कान खाने का सोकिन वाले किस तरह से कान को पका करके खा रहे हैं और प्याज का मात्रा भी घट चुका है क्योंकि जब प्याज आजा था तो कुछ ज्यादा मात्रा में था अब इस ढल करके धोड़ा कम हो चुका है तो तेल घटने के बाद इस पर आप तेल को और भी डाल सकते हैं जैसे आप देखी सकते हैं तेल बिल्कुल जल सुका था तो इसमें तेल को जोड़ा गया और फिर इसे जो है गलाया जा रहा है प्याज को और दोस्तों जनकारी के लिए बता दू कि यहां लगभग आपको सव से अधिक लोगों का जो मीट है बनने वाला है जिसके लिए अभी प्याज को भुना जा रहा है जैसे का आप यहां देख सकते हैं इसी तरह से यहां पर जो है यह बोड़ी जो टांग का बनाया गया है तो इसे अलग से भुना जाएगा और दोस्तों हम आपको पहले भी बताए थे कि इन कारिगरों का एक और साथी है जो खास करके बनाने में माहिर है और वो मसली काफी बनाते हैं मलब हर दिन बनाते हैं खुझ से एक होटल बेपसाई भी रह चुके हैं तो अब इनका भी सहय जी जी और दूसरे साथी जो है यहाँ आप देख सकते हैं जो लैसुन डाले हकीगत में कहें तो वही एक खास कारिगर है जो हर रोज इस तरह से मतन बनाते हैं जो है जसकरण जी नहीं का सहयोग में जो है तेश्टी मतन बनने वाला है तो हमारे साथ जो है वीडियो को अंत बने रहे जैसे कि दोस्तों आपने अब तक देखा तेल को गरम करके जो है इस पर तेज पत्ता डाला गया और फिर म्यमक डाला गया अब जैसे कि अहां आप देख सकते हैं मीट को भी डाला जा रहा है तो इस तरह से जो है अभी आधा मीट को भी डाला गया है बांकि जो है पिर दूसरे बावी में बनाएंगे क्योंकि बरतन छोटा होने का वज़र से आधा मीड को ही डाला गया है तो इस तरह से मीड जब डाला जाए तो चलाते रहना चाहिए जैसे का आप देख सकते हैं अगर इसे छोड़ दिया जाएगा तो कहीं जल जाएगा और जकर जाएगा तो इसे चलाते रहना अच्छा रहता है और दोस्तों आप जानी चुके हैं कि इतना ज़्यादा मीड जो है या तो हुटल में बनते हैं या तो किसी भोज में ही बनते हैं तो यहां भी किसी भोज का तयारी हो रहा है और लगभग 100 से अधिक लोग, 100 से अधिक लोगों का खाने का तयारी चल रहा है और इस तरह से जैसे कि देख सकते हैं इस पर जो प्यास था उसे पुरी तरह से मीट पर मिलाया जा रहा है और काखी दे चलाने के बाद मीट का कलर कुछ इस तरह से हो चुका है जैसे कि देख सकते हैं मतलब इसे अभी कहा जाए तो आधे मीट पाग चुका है अब इसमें जो है बागे का मसाला डाला जाएगा तो जैसे की देख सकते हैं अब इस पर जो है मिर्ची का भूल डाला जा रहा है तो खाने का स्वाद अनुसार भी मिर्ची डलता है इस पर अगर ज्यादा पड़ जाए तो ज्यादा तिखा हो जाएगा तो दोस्तों जैसे की देख सकते हैं अभी इसका जो कलर है बिल्कुल भद्दा सा लगता है मतलब जैसे होना चाहिए उस तरह का नहीं दिख रहा है और यहां पर आप देख सकते हैं जो मीट से पानी निकल चुका है अब इसमें बिल्बिले आ रहे हैं तो अब इसमें जो है स्वाद अनुसार से नमक डाला जाएगा जैसे कि देख सकते हैं पहले भी नमक को डाला गया था और फिर स्वाद अनुसार जो है मीट का मात्रा और स्वाद अनुसार से फिर से नमक को डाला जा रहा है क्योंकि अब आज भी फुल गल चुपा है अब जो भी नमक डलेगा तो तो दोस्तों अभी भी मीट का अच्छे से बनना बांकि है प्रार नहीं हुआ है तो हमारे साथ बने रहे तो यहां पर देख सकते हैं अद्रक और मिर्च जो हरी मिर्च अद्रक के साथ मिल करके पूशा गया था उसे डाल रहे हैं और यहां पर देख सकते हैं मिर्च पाउडर भी डाला जा रहा है जो कि अब यही जो मिर्च पाउडर है मीट में कलर भी भरेंगे और तिखा भी करेंगे इसी तरह से जो सामगरे है मीट का काली मिर्च और सुखे मिर्च सेकं जेनरल मिर्च आदी डाला जा रहा है अब इसी का साथ जो है धनिया पौडर को भी मिलाया जा रहा है तो दोस्तों यह जो बनाने का कार्य था बिल्कुल अंतिम चरहन में आ चुके हैं जैसे कि देख सकते हैं मीट का जो कलर है बिल्कुल बदल चुका है और देखते हैं जिसा लगता है कि में बन चुका है तो से पर्ष साथ तेस्ट भी किया जा रहा है और टेस्ट अनुसार पर अगर तीखा नहों तो बेज梱 मीट के डाला जाएग कर नम्मक नहों तो बिलकुल उतार लेंगे क्योंकि गल्ने के लिए देख सकते हैं पूरी तरह तयार हो मांपड़ेंगे तो यहां पर देख सकते हैं इस adverse training हैं कि इस तरह से बना है कि ना टेस्की है तो खाने वाले ही साफ्क्राइण गया आपक लिए हुआ रोओ ल Andrea snesb हो आपका मित कि कितना ट्यूश्किश्टी से कुझें तो आप जो यह मीट खा रहे हैं यह कितना टेश्टी लगा आपको तो अधिस्टी मास कम ही मिलता है खाने के लिए बनाने वालों को हम बहुत भड़ियां धन्यवाद देना चाते हैं तो दोस्तों हमारे जनकारी हमारे वीडियो आपको प्रिक्ता लगा कमेट में वस लिखे और ये वीडियो पसंद आई तो से एक लाइक अबस करें दोस्तों को सेर करें और अब तक हमारे चैनल को सब्सक्रा करें तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें इसी वीडियो को फिस्ट फिस्ट से देख रहे हैं हमारे पेज़ को हमारे तो दोस्तों मिलते हैं अगले वीडियो में करते के लिए जहीं जाएंगे